महाराश्ट्र की राजनिती में पिछले एक महीने से सरकार बनाने को लेकर जो उठा पटक चल रहा था वो उधव ठाकरे के शपत के साथ ही खत्म हो गया बहुत खीचतान के बाद उधव ठाकरे आखिरकार सीएम की कुरसी पर बैठने में काम्याब हो गये लेकिन उधव के सीएम बनने से पहले महाराश्ट्र की राजनिती पल पल बदलती रही शिव सेना कॉंग्रेस और NCP सरकार बनाने पर मन्थन ही कर रहे थे कि अचानक रातो रात कहानी बदल गई देविंदर फटनेविस सीएम और अजित पवार डेपुटी सीएम पद की सपतली और फिर राजनितिक भुचा ला गया लेकिन जब फटनेविस सरकार के बहुमत परिषण का वक्त आया तो अजित पवार ने स्तिफादे दिया और अपने चाचा शरत पवार के पाले में चले गए अब राजनीतिक गल्यारों में राजनीतिक पंडित इसका विशलेशन कर रहे हैं और शरत पवार को चानक के कहा जा रहा है चर्चा है कि क्या शरत पवार अपने भतीजे अजित को बीजेपी की ओर भेज कर एक साथ कई चाले चली थी जो देविंदर फड़नविस नहीं समझ सके और पवार का काम भी हो गया सवाल इसलिए भी उठने लगा है कि बीजेपी से हाथ मिलाने के बाद जब अजित पवार NCP खेमे में लोटे तो अजित पर कोई करवाई नहीं हुई इसके अलावा अजित पवार को उद्धव ठाकरे सरकार में अहम मंत्राले भी दिया जाएगा उद्धव ठाकरे के शपत गरन में अजित पवार के साथ शिब सेना और NCP के नेताओ का वर्ताओ ऐसा था जैसे कुछ हुआ ही नहो NCP के कारिकरता भी कह रहे थे कि वी लव यू अजित दादा शिब सेना के नेता संजर आउत ने कहा कि अजित पवार ने बड़ा काम किया है यही वज़ा है कि यह सवाल उठने लगा कि अजित पवार के BJP के साथ हाथ मिलाने के पीछे कोई सोची समझी शाजिस तो नहीं थी फिलाल अभी यह रहसी ही बना हुआ है लेकिन BJP भी चुप बैठने वाली नहीं है शरत पवार महराश्ट के चानक्य के रूप में उभरे है तो अमित शाह देश के चानक्य के माने जाते है और BJP ने चान बीन भी शुरू कर दिया है इसके संकेत देवंदर फटनविस ने दिये है महराश्ट में उधव ठाकरे की ताजपूशी हो गई गठ बंदन की सरकार भी बन गई लेकिन सबसे ज्यादा सीट होने के बावजूद BJP सा से बाहर हो गई आपको बता दे कि BJP और शिव सेना की सरकार बन सकती थी अगर BJP का शिर्ष नेत्रित तो केंद्रिय मंत्री नितिन गठकरी को मुख्य मंत्री बनाने के लिए मान जाता तो आज महराश्ट में BJP शिव सेना गडवंदन की दोबारा सरकार बन चुकी होती क्योंकि शिव सेना देविंद्र फड नविस की जगह गठकरी को मुख्य मंत्री बनाने और ढ़ाई साल के लिए अपना मुख्य मंत्री बनाने की शर्त छोड़ने के लिए राजी थी शिव सेना ने ये प्रस्ताव BJP के कारेकारी अध्यक्ष जेपी नड़ा को दिया था लेकिन BJP शिर्स नेतिर तो इसके लिए राजी नहीं हुआ इतना ही नहीं संग भी गड़करी के नाम पर तयार हो गया था सर संग चालक मोहन भागोस से इसकी चर्चा की तो वह भी इस बदलाव के लिए राजी हो गए बताया जाता है कि उन्होंने कहा कि देवेंद्र और नितिन दोनों ही उनके लोग प्रिये और संग के स्वयम सेवक हैं इसलिए अगर पहले पांच साल देवेंद्र फडनवीस को मौका मिला तो अब अगर नितिन गर्ट करी बनते हैं तो संग को कोई एतराज नहीं होगा दरसल बीजेपी नितित्तों को पूरा भरोसा था कि स्वयू सेना कॉंग्रेस के साथ नहीं जा सकती है और अगर जाना भी चाहेगी तो कॉंग्रेस कभी इसके लिए तयार नहीं होगी क्योंकि उसकी धर्म निर्पेक्षता की राचनिती उसे ऐसा नहीं करने देगी इसलिए कोई अन्य विकल्प नहीं होने से देर सबेर्शियू सेना जुग जाएगी लेकिन महराष्ट में तो खेल ही बदल गया कल तक जो सीएम था आज विपक्ष में बैठेगा और सत्ता की मलाई कोई और चाटेगा महराष्ट विधान सबा चुनाओ के बाद सरकार बनाने के लिए बीज़ेपी शिपसेना में सीएम पत को लेकर खीश तान चल रही थी बीज़ेपी ने सीएम पत देने से मना कर दिया जिसके बाद शिपसेना ने एनसीपी और कॉंग्रेस की ओर हात बढ़ा दिया शिफसेना एंसीपी और कॉंग्रेस में सरकार बनाने पर चर्चा शुरू हो गई शिफसेना और कॉंग्रेस को साथ लाने में शरत पवार की एहम रननीती चल रही थी इसी बीच शरत पवार ने दिल्ली में प्रधान मंत्रिक नरेंदर मोदी से मुलाकात किया और उस वक्त भी खबर आई थी कि एंसीपी महाराष्टर में बीजेपी को समर्थन दे सकती है इसके बदले एंसीपी को केंदर में मंत्राले दिया जा सकता है लेकिन अब जो खबर आ रही है उसके मुताबिक अगर पीएम मोदी शरत पवार की शरत मान लेते तो इस वक्त महाराष्टर में बीजेपी की सरकार होती द्रसल शरत पवार ने मोदी सरकार से अपनी बेटी सुप्रिया सूले के लिए क्रिशी मंत्राले की मांग की थी इसके अलावा पवार का यह भी शर्त था कि फटनविस की जगह किसी और को बीजेपी मुख मंत्री बनाए लेकिन पीए मोदी क्रिशी मंत्राले जैसे भारी भरकम मंत्राले न्सीपी को देने और देविंदर फटनविस को हटाने के पक्ष में नहीं थे क्रिशी जैसे एहम मंत्राले मोदी बीजेपी के पास ही रखना चाते हैं बीजेपी के सरकार बनने के बाद से क्रिशी शेतर में काफी काम किया गया है इसके अलावा एक वजह यह भी थी अगर NCP को क्रिशी मंत्राले दिया जाता तो बिहार में BJP के साथ ही नितीस कुमार की पार्टी जद्यू रेल मंत्राले के लिए दावा ठोकने लगती और BJP के सामने समस्या खरा हो सकता था ऐसे में प्रचंड बहुमत मिलने के बाद भी BJP के हाथ से दो एहम बड़ा मंत्राले निकल सकता था इसलिए BJP ने पवार की शर्त नहीं मानी महराष्ट में उधव सरकार बन गई पूरे धूमधाम से शिवाजी पार्क में उधव ठाकरे की ताज़ पोशी हुई हिंदुत्तों की छवी से बाहर निकल कर अब उधव ठाकरे सेकुलर राजनेता बन गए लेकिन इसके पीछे कई सवाल भी है उधव के शपत गरहन में शिव सेना ने तमाम पार्टियों को नियोता दिया था लेकिन नितिश से लेकर ममतावेनर जी मायावती अखिलेश यादव अर्विंद केजरिवाल कोई उनके शपत में शामिल नहीं हुआ उमीद थी कि करनाठक जैसा ही कुछ होगा जब कुमारस्वामी की सरकार बनी थी तो मंच की वो तस्वीर सब को याद होगी जब हाथ उठा कर सब खड़े थे और विपक्ष की एक जूटता का नारा दिया था लेकिन मुंबई में ऐसा कुछ नहीं हुआ सबसे बड़ी बात तो ये है कि जिस कड़वंदन की बदावलत उद्व महराष्ट की गद्धी पर काबिज हुए उसका ही शिर्ष ने तृत्तो शपत ग्रहंट से नदार रथ था श्रिवाजी पार्क में ना सोनिया गांधी कहीं नजर आई ना राहूल गांधी और ना ही पूर्व पीएम मन मोहन सिंग जबकि उद्व ठाकरे के बेटी आदित्त ठाकरे ने दिल लिया कर सब को नियोता दिया था तो सवाल यही है कि आखिर कॉंग्रेस की यह कैसी राचनिती है एक तरफ महराष्ट में वो ऐसी पार्टी को सपूर्ट कर रही है जिसके विचारधारा ही हिंदुत्तों की है लेकिन दूसरे राज्यों के चुनाव को देखते हुए शपत ग्रहन से दूरी बना लेती है क्या अभी भी कॉंग्रेस और बाकी दलों को वोट बैंक की राचनिती सता रही है अगर ऐसा ही है तो आगामे चुनाव में इसका असर जरूर दिखेगा महराष्ट्र में ठाकरे दाज शुरू हो गया अपनी पुरानी साथी बीजेपी से रिष्टा तोरने के बाद शिपसेना ने एंसीपी और कॉंग्रेस से हाथ मिला लिया और उद्धव ठाकरे महराष्ट्र के अठारवे मुखमंतरी के रूप में 28 नौमबर को मुंबई के शिवाजी पार्क में शपत ली ठाकरे सरकार बनते ही उद्धव ठाकरे ने वादों की जरी लगा दिया लेकिन उन वादों को वो पूरा करते हैं या नहीं यह तो वक्त ही बताएगा लेकिन उद्धव ठाकरे के शपत लेने के बाद कॉंग्रेस को जटका जरूर लगा है कॉंग्रेस पार्टी हर पल पीएम मोदी को कोस्ती रहती है और शिवसेना के साथ गटवंदन करने के बाद कॉंग्रेस के नेता ऐसे बोलने लगे मानो वो कल ही मोदी सरकार को सत्ता से हटा कर कॉंग्रेस की सरकार बना लेंगे लेकिन उद्धव ठाकरे के शपत के बाद शिपसेना के मुख्य पत्र सामना में पीएम मोदी की तारीफ की गई जो शिपसेना एक दिन पहले तक बीजेपी पर जम कर निशाना साथ रही थी और 24 अक्टूबर के बाद से ही सामना में मोदी और बीजेपी पर लेख दौारा हमला किया जा रहा था उसी सामना में लेख के जड़िये अब बताया जा रहा है कि उद्धव मोदी भाई भाई है शिवसेना ने PM मोदी की तारीफ करते हुए उद्धव ठाकरे को PM मोदी का छोटा भाई बताया है सामना के समपादिकिये में PM मोदी का जिक्र करते हुए लिखा गया कि महराश्टर की राजनीती में BJP शिवसेना में अनबन है लेकिन नरेंद्र मोदी और उद्धर ठाकरे का रिष्टा भाई-भाई का है शिवसेना के इस लेक से कॉंग्रेस में हर कम्प जरूर मचकिया होगा चौथे नंबर की पार्टी होने के बाद भी कॉंग्रेस पिछली दर्वाजे से अपने विचारधारा को दफन करके शिवसेना के साथ सत्ता की मलाई काटने सरकार में शामिल हो गई और कॉंग्रेस दावा करने लगी कि अब मोदी सरकार का काउंट डाउन शुरू हो गया लेकिन ऐसे ही चौथे नंबर की पार्टी बन कर खुश होने वाली कॉंग्रेस को भी ये मालूम है कि मोदी सरकार से मुकाबला करना उसके अकेले की बस की बात नहीं उत्धव ठाकरे के शपत के साथ ही महरास्ट में शिवसेना का सियम का सपना पूरा हो गया 20 साल बाद शिवसेना का मुख्यमंत्री बना और ठाकरे परिवार से पहला मुख्यमंत्री राज्य को मिला लेकिन शिवसेना को इसके लिए भारी कीमत चुकानी परी जो शिवसेना अपने आपको हिंदू विचारधारा की पार्टी कहती थी वो आज धर्मनिर पेक्ष पार्टी कहने वाली कॉंग्रेस के साथ हाथ मिला लिया उद्धव ठाकरे तता कथित सेकुलर निताओं के हीरो बन गए विपक्षी निताओं को लग रहा है कि शिवसेना को अपने पाले में करके मोजी के खिलाफ एक नई शुरुआत हुई है जिसका संदेश देश के दूसरे राज्यों तक पहुचेगा लेकिन सवाल ये है कि जो शिवसेना हर साल 6 दिसंबर को शौर दिवस मनाती है वो इस बार क्या करेगी द्रसल शिवसेना के संस्थापक बाला साहिव ठाकरे हमेशा कहते थे कि 6 दिसंबर 1992 को शिवसेनी को द्वाना ही अयोध्या में बाबरी मस्जिद को गिराई गई थी शिवसेना हर साल 6 दिसंबर को शौर दिवस के रूप में मनाती है जबकि कॉंग्रेस इस दिन को देश भर में काला दिवस के रूप में मनाती है लेकिन इस बार 2019 में शिवसेना ने कॉंग्रेस और NCP के साथ मिलकर सरकार बनाई है तो देखने वाली बात ये है कि उद्धव ठाकरे इस बार क्या करेंगे और सोनिया गांधी का क्या रुख होगा इसके अलावा शरत पवार की भूमिका भी देखने वाली होगी 6 दिसंबर को किस तरह से शिवसेना कॉंग्रेस में टकरा होता है क्योंकि कॉंग्रेस तो 6 दिसंबर को काला दिवस मनाएगी ही लेकिन शिवसेना शौर दिवस मनाती है या उद्धव ठाकरे इस दिन को शौर दिवस के रूप में न मना कर यह साबित कर देंगे कि अब वो फिलहाल शिवसेना की ओर से शौर दिवस को लेकर कोई बयान नहीं दिया गया है। के कर्जमाफी का ऐलान नय मुखमंत्री द्वारा कर दिया जाएगा लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। फिलहाल शिवसेना की समस्याओं को छोर कर मंत्राले के बटवारे को लेकर तीनों पार्टियों में पेच फसा हुआ है। जिसे सुलजाने में उद्धब बेचारे फसे हुए है। डिप्टी सीम पद को लेकर भी कॉंग्रेस और न्सीपी में टकराओ बढ़ता जा रहा है। अब दो डिप्टी सीम के फॉर्मूले पर विचार किया जा रहा है। उद्धब को विधायकों के टूटने का डर हो सकता है। इस पर बीजेपी ने कहा कि अगर बहुमत नहीं था तो दावा क्यों किया। फटनविस ने कहा कि राजी की जनता जानना चाहती है कि शिवसेना एंसेपी कॉंग्रेस का महरास्ट विकास अगाडी गटबंदन विधान सवा में बहुमत होने का दावा करने के बाद अब डरा क्यों हुआ है। ब्यूर रिपोर्ट ओमेच नियूज और भी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।